हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Pharmacy knowledge में। आज हम जानेंगे Asthalin Inhaler के बारे में। Asthalin Inhaler को ही हम Salbutamol inhaler भी कहते हैं। Asthalin Inhaler एक प्रेशराइज्ड मीटर डोज इन्हेलर है। Asthalin एक टाइप का ब्रोंकोडायलेटर का काम करता है, जो कि एक सेलेक्टिव बीटा टू एगोनिस्ट भी है। यहाँ ब्रोंकोडायलेटर का मतलब ये है कि ये अस्थमा या फिर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जिसमें सांस लेने में दिक्कत होती है, उसे ये सही करता है, यानी कि आप अच्छे से सांस ले सकते हैं। ये Asthalin लंग्स के रेस्पिरेटरी मसल को रिलैक्स करता है और ब्रोंकाई को अच्छी तरीके से खोलता है, इसलिए इसे ब्रोंकोडायलेटर कहा जाता है।
अब इस प्रोडक्ट के बारे में देखें तो ये Asthalin Inhaler 200 मीटर डोज का होता है। It means आप 200 टाइम्स प्रेशराइज्ड करके Salbutamol 100 mcg का यूज़ एज अ ब्रोंकोडायलेटर के रूप में कर सकते हैं। ये एक शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, जो कि आप इस रेड बॉक्स में देख सकते हैं। इस बॉक्स में साफ-साफ लिखा है कि किसी रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर के लिखे प्रिस्क्रिप्शन के बिना आप इसे बेच नहीं सकते हैं। अब इस प्रोडक्ट को हम ओपन करते हैं तो आप देखेंगे कि इसमें मीटर डोज काउंटर लगा हुआ है, जिससे हमें ये पता चलता है कि आपने अभी तक 200 मीटर डोज में कितने डोज का यूज़ किया है। इसके साथ ही इसके फेस पे एक कैप सा लगा है, जिसको आप यूज़ करने के बाद बंद कर सकते हैं। और अगर आप Cipla का Asthalin Inhaler लेते हैं तो इसमें एक ऊपर के साइड में स्कैन करने के लिए क्यूआर कोड बना होता है। इसको आप अपने मोबाइल से स्कैन करके इसके बारे में जान सकते हैं। साथ ही इन्हेलर को कैसे यूज करते हैं उसके बारे में भी आप जान सकते हैं।
अब इसके Pharmacology की बात करें तो Salbutamol को ही हम अल्ब्यूटेरॉल कहते हैं। ये एक beta two adrenergic receptor agonist है, जो कि bronchitis, asthma, chronic obstructive pulmonary disease यानी सीओपीडी, ब्रोंकोस्पास्म के ट्रीटमेंट में काम आता है। इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो ये लंग्स एयरवेज के स्मूथ मसल में बीटा टू एड्रीनर्जिक रिसेप्टर को एक्टिवेट करता है, जिससे कि एडिनाइल साइक्लेज का एक्टिवेशन होता है। और ये एडिनाइल साइक्लेज एक एंजाइम है, इसी की वजह से cyclic three dice five dice adenosine monophosphate यानी कि साइक्लिक एएमपी का इंट्रासेलुलर कंसंट्रेशन इंक्रीज होता है। साइक्लिक एएमपी का काम है सेकेंडरी मैसेंजर की तरह, ये एक्स्ट्रा सेलुलर सिग्नल को intracellular effectors like as protein kinase A तक पहुंचाता है और प्रोटीन काइनेज ए को एक्टिवेट करता है, जिससे कि मायोसिन का फॉस्फोराइलेशन इनहिबिट्स होता है। साथ ही इंट्रासेलुलर आयनिक कैल्शियम का कंसंट्रेशन डिक्रीज होता है, जिससे कि लंग्स एयरवे यानी ब्रोंकाई में रिलैक्सेशन होता है और सांस लेने में आसानी होती है। अब देखेंगे हम इसके फार्माकोकाइनेटिक्स के बारे में। तो ये अपना ब्रोंकोडाइलेशन प्रॉपर्टीज़ पाँच मिनट के अंदर शो करता है और इसका इफेक्ट तीन से चार घंटे तक बना रहता है। इसका एब्जॉर्प्शन गट में होता है। ओरल बायोबिलिटी की बात करें तो ये 50% इनका ओरल बायोबिलिटी माना जाता है और ये हमारे बॉडी से यूरिन के द्वारा एक्सक्रीट आउट होता है। अब हम बात करेंगे इसके टॉक्सिसिटी एंड एडवर्स इफेक्ट की। तो muscle tremors, dry mouth, palpitation, restlessness, nervousness, tachycardia, nausea जैसे सिम्टम एपियर्ड हो सकते हैं। वर्स्ट केस में या फिर ओवरडोजेज में हाइपोकैलेमिया एंड मेटाबॉलिक एसिडोसिस जैसे कॉम्प्लिकेशन भी देखने को मिलता है। अब हम बात करेंगे इसकी इंडिकेशन और यूजेस के बारे में। तो it is uses as symptomatic relief and prevention of bronchospasm due to bronchial asthma, chronic bronchitis and other chronic obstructive pulmonary disease. अब हम बात करेंगे Salbutamol के डोजेज के बारे में। तो Salbutamol को हम ओरली दो से चार मिलीग्राम तक यूज कर सकते हैं। अगर हम इसे इंट्रामस्कुलरली या सबक्यूटेनियसली इंजेक्ट करते हैं तो 0.25 से 0.5 mg तक यूज करते हैं। और अगर बाय इन्हेलेशन या इन्हेलर के द्वारा हम यूज़ करते हैं तो 100 से 200 mcg तक यूज कर सकते हैं। ब्रांड नेम की बात करें तो मेनली पॉपुलर है दो brand. First one is Asthalin inhaler जो कि Cipla के द्वारा बनाया जाता है and second one is Ventolin inhaler जो कि जीएसके बनाती है। Thank you दोस्तों।